in human welfare आज इस chapter को हम complete करने वाले हैं, conclude करने वाले हैं, bio pesticide और bio fertilizers के थ्रोग तो चलिए, शुरू कर देते हैं अपने session को और समझ लेते हैं bio pesticides और bio fertilizers के बारे में detail में स्वागत है आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी बच्चों का और शुरू कर देते हैं आज के अपने सेशन तो एक बार मैं क्विकली देख लेता हूँ कौन-कौन से बच्चे आ चुके हैं स्वागत है बच्चों आप सभी का इसके लावा शिवानी ने जॉइन कर लिया आचल आ चुकी है अमित, खुशी, दिव्या क्या बात है बहुत से बच्चे आ गए है स्वागत है बच्चों टुक टुक वेलकम चलिए शुरू कर देते हैं अपने सेशन को पायो पेस्टी साइड और बायो फर्टिलाइजर ये वो चीज है जिन से हमें प्लांट या आनिमल्स में होने वाली डिजीजेस से भी चुटकारा मिल सकता है पेस्टी साइड के रूप में यूज किये जा सकते हैं पायो लॉजिकल पेस्टी साइड पेस्ट क्या होते हैं pest होते हैं disease causing organisms वो चाहे disease plant में करें चाहे animal में करें तो pest तो बहुत तरह के हो सकते हैं इसके लावा bio fertilizers fertilizers के बारे में भी जानेंगे और biological entities को किस तरह से हम as a fertilizer use कर सकते हैं जिससे हमारे fertility भी बढ़ जाती है और artificial nature ना होने की वज़े से नुकसान दायक भी नहीं होते तो फाइदे का सौधा है चलिए इनके बारे में जानते हैं जो भी information इससे related है आज complete करते हैं for all those students जिन्होंने आज पहली बार मेरा session join किया है my name is Pradeep Singh, my educational qualifications years of experience, number of students taught, everything is in front of you और मैं हमेशा कहता हूँ यह सारी की सारी चीज़े secondary आप है primary मैरे sessions को share भी किया करें hash neat light eddy के थूँ अपने social media platform आप करते हैं बचों telegram channel की सबसे पहले telegram app को करें install then go to the browser and type live daily.me forward slash chat और आप जुड़ जाते हैं इस telegram channel के साथ आपको सारे के सारे updates मिलने शुरू हो जाते हैं अपने session से related live daily.me forward slash neat यह वो feature है जिसके थूँ आपको हमारे सारे previous lecture उनकी complete playlist देखने को मिल जाती है यहीं से आप lectures को access कर सकते हैं straight away बात करते हैं academy subscription की country का best learning platform मिलती है structured live classes you can interact with us light pole leader board test series analysis और live doubt clearing session जैसे बहतरी इन फीचर यह रहे हमारे year long batch courses इन courses के साथ जुणे batches के साथ जुणे और अपनी तयारी को और उंदा करें करना क्या है इसके लिए very simple go to play store play store पर जा करके our academy learning app को करें install install करने के बाद option आएगा plus का select कर लीजिए need you get subscription subscription और फिर ये window यहां अपनी जरूरत के हिसाब से subscription चूज कर लीजिए 9, 10, 11 के बच्चों के लिए 24 मंत का subscription ही बैतर रहता है क्योंकि यह बहुत ही अधी cost effective पढ़ता है use करिये code pradip live आपको बेरे batches में जुडने का मौका मिलेगा मेरी पूरी की पूरी टीम के साथ आप जुड़ जाते हैं code use करिये pradip live price high के अलर्ट आ चुका है तो जिन बच्चों ने join करना है अब देर ना करें फटा फट जुड़ें use करें code pradip live so let us start now स्वागत है बच्चों आप सभी का इस chapter और इस chapter को complete करने के बाद हम इस unit के उपर आज एक unacademy quiz भी करेंगे after the end of the session तो चलिए शुरुबात करते हैं biopesticide and biofertilizer से related सारी की सारी information समझना बहुत जरूरी है so let's start biological pest control क्या होता है biological pest control ये समझना सबसे पहले जरूरी है so the method of pest and pathogen control with the help of virus bacteria and other insect naturally is called biological control याने कि pest और pathogen को control करना है चाहे virus को यूज करके चाहे bacteria को यूज करके या किसी और insect को यूज करके इसको biological control कहते हैं अब आप यहाँ पर देख लीजे कई तरह के insect आपको दिखाई दे रहे हैं ये एक दूसरे से भिन हैं अलग हैं और इनके बीच में एक दूसरे के प्रती एक तरह की स्परदा भी है competition भी है तो एक दूसरे को रहने नहीं देगा अब इसको हमें identify करना है कि कौन से organism को हम identify करके उन organisms का खात्मा कर सके जो हमें किसी न किसी तरह के से नुकसान पहुचाते हैं देख है इसी चीज़ को biological control bio pesticide कहते हैं तो bio fungi side भी देखेंगे fungi को भी control करने का तरीका है तो ये सारी कि सारी चीज़ों को अब हमें समझना है तो आपको बता दिया कि पेस्ट और pathogen को control करना है virus bacteria और दूसरे insect को ले करके इसी को कहते है biological control उन मिलाके biological entities ही दूसरी biological entity को बढ़ने नहीं देंगी याने कि दो की दुश्मनी का फायदा उठाना है दो organism में अगर आपस में natural कोई उनके बीच में ऐसी tendency है एक दूसरे को किल कर देते हैं तो उसी का फायदा उठाना है इनसान इस चीज़ को बहुत अच्छे से जानते है let's continue use of other organism to kill pest constitute biological pest control and such organisms are called biopesticides तो एक organism जो दूसरे organism को किल कर दे किसी को biopesticide कहते है यानि कि जिनहें हम pest मानते हैं उन pest को जो खत्म कर दे वही biopesticide है तो वो biopesticide किसी animal के form में भी हो सकता है और किसी plant का भी part हो सकता है extract हो सकता है जैसे देखिए biopesticide क्या क्या है इस कीड़े को मारने के लिए एक particular plant का extract भी काम में आता है bacteria भी kill कर सकता है fungi भी कर सकता है virus भी कर सकता निमाटोड कर सकता फुल मिलाके इस बिचारे का खात्मा होना है इसका खात्मा करने के लिए जिन चीजों का इस्तेमाल किया गया वही है biopesticide समझ गए बात pesticide याने कि जो pest को kill कर दे और biopesticide याने कि biological material कोई भी artificial material नहीं कि हमने कोई chemical substance बना दिया जो pesticide है क्योंकि बच्चों मानलीजे आप pesticide यूज़ करते हैं कोई एक chemical मानलीजे DDT की ही बात करते हैं तो वो kill तो कर देगा आपके मन चाहे pest को खत्म तो कर देगा लेकिन वो हमारे लिए भी नुकसान दायक है हमारी food chain का हिस्सा बनेगा उस food chain में mix होगा वो भी हमारे लिए नुकसान दायक है प्रगती पूछ रही है pest क्या चीज है pest वो जीव है जो किसी ना किसी तरीके से हमें नुकसान पहुँचाता है चाहे हमारी फसल को नुकसान पहुँचा दे चाहे हमारी टोटल पैदावार के उपर effect कर दे या हमारे store grain को खत्म कर दे वो भी pest कहलाता है तो यह सारे सारे यानि कि pest वो चीज है जो disease cause करता है या हमारी productivity को घटा दे pest की definition बड़ी बहु आयामी है काफी ब्रहद definition है pest की तो bio pesticide का मतलब हुआ कि ऐसा material जो biological entity है और किसी दूसरे pest को खत्म कर दे चलिए थोड़े से example देखते है और ज़्यादा clarity के साथ समझ में आएगा pesticide जो normal pesticides होते हैं जो chemical pesticide होते हैं they cause harm to host organism along with the pest क्याने कि वो host को भी मारेंगे और जिस organism host को तो मारेंगे से for example जैसे मैंने बात करी DDT तो DDT का अगर छिड़काओ कर दिया जाए तो मच्छर मखी बहुत तरह के कीड़ पतंगे मर जाते हैं लेकिन वो DDT हमारी body में भी आता है food chain के थूरू आता है हमें उतनी जल्दी तो नुकसान नहीं पहुंचाएगा लेकिन अगर ज्यादा quantity में accumulate होता चला गया हमारे food chain में तो bio magnification के form में ये काम करता है याने कि फिर वो धीमे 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 हमें नुकसान पहुंचाता है छोटे pest को तो तुरद खत्म कर देगा लेकिन हमें नुकसान पहुंचाएगा थोड़ा टाइम लेकर देगा याने कि biological pest control क्यों यूज किया जा था अब ये देख लिए एक कीड़ा इस बड़े कीड़े को मारने की पूरी कोशिश कर रहा है ये देख रहे हैं ये कीड़ा देखिए इस कीड़े को उसके उपर हमला कर दिया है उसने उसके अंदर जहर पहुंचा करके उसको मारने की पूरी की पूरी कोशिश कर रहा है और वो मर जाएगा तो ये क्या हुआ ये बायो पैस्टिसाइड़े तो हुआ इतना खतरनाक इंतजाम देख लीजिए एक कीड़े दूसरे कीड़े को खत्म करने के पीछे लगा हुआ है आगे बढ़ते हैं पायो हर्बी साइड भी है पायो हर्बी साइड क्या हो गए हर्प्स याने की अन्वॉन्टे़ प्लांट जिनको वीड्स भी कहते हैं उनको भी किल करने के लिए इस्तिमाल किये जा सकते हैं तो bio herbicide are organism or their part or extract that destroy the weed without harming useful plant अब question है कि weed क्या है weed का मतलब है unwanted plant हम जब crop plant खेती करते हैं तो हम crop plant की growth कराते हैं याने कि गेहूं को लगाया आपने तो गेहूं की फसल होनी चाहिए गेहूं के साथ अगर बार्बेरी का पौधा grow करेगा तो आप क्या कहेंगे आपकी पैदावार आपकी जमीन को खबजा कर रहा है उस इलाके को occupy कर रहा है उस nutrient को occupy कर रहा है जिसको weed के plant ने इस्तेमाल करना था यूज करना था तो ये क्या हुआ ये पौधा कहलाता है weed weed के example कुछ देख लेते हैं calotropis calotropis कहीं पर भी grow हो जाता है अमारी country में दिखता है it is a common weed parthenium, carrot grass, gajar ghas ये भी एक तरह का weed है unwanted plant है हमारे company hinopodia malba, बत हुआ बहुत ज़ादा quantity में produce होता है खेतों में ये भी एक तरह का weed है तो इस तरह के बहुत से unwanted plant है जिनको weed कहा जाता अब इन weed को मारने के लिए weedicide आता है 2-4-D का नाम आपने सुना होगा chemical fertilizer में तो वो weedicide डालने से चोड़ी पत्ती वाले weed मर जाते हैं और cereal crops याने की हमारा गेहूं और चावल के पौधे बच जाते हैं लेकिन वो कहीं न कहीं food chain में जाता है और वो नुकसान करेगा ही करेगा आज नहीं तो करेगा इसकी जगे अगर हम bio herbicide यूज कर लें तो काम भी हो गया कोई नुकसान भी नहीं है ना तो पहला bio herbicide कौन सा था divine और कोलेजो दो नाम के herbicide है bio herbicide है तो इन दोनों का इस्तेमाल 80s से शुरू हुआ 1980s जिसमें से divine को 1981 में डेवलप किया गया था US में और कोलेजो को 1982 में डेवलप किया गया ठीक है these are the first micro herbicide micro herbicide का मतलब क्या हो गया याने कि ये herbicide fungi को use करके बनाए जाते हैं fungi से बनाए जाते हैं और अलग-अलग plant में इनका इस्तेमाल किया जाता है तो ध्यान दीजिए पहला जो divine नाम का herbicide है ये दुनिया का पहला herbicide है 1981 ध्यान रहे 1981 में इसको डेवलप किया गया था और तब से ये बड़े काम कारे किस चीज़ से बनता है liquid concentrate of clamidospore of phytophthora palmyvora phytophthora infestans का नाम तो आपने सुनाई होगा phytophthora infestans phycomycetus phytophthora infestans क्या करता है potato में disease cause करता है late blight of potato phytophthora infestans उसी phytophthora genus का ये fungi phytophthora palmyvora इसके clamidospore जो होते हैं उनको अगर liquid concentrate बना लिया जाए उन clamidospore को इकठा कर लिया जाए तो ये bio herbicide के रूप में यूज किया जा सकता है ये देख लीजिए ये clamidospore रिलीज हो रहे हैं phytophthora palmyvora से divine बनता इसको divine के नाम से जाना जाता है इसके concentrate को यानि कि उसका extract यूज किया जाता है ठीक है किस चीज में यूज किया जाता it is being used since 1980s to control morania odorata एक तरह का milkweed wine है citrus orchard में जहां पर oranges, lemon का cultivation होता है, खेती होती है वहाँ पर ये weed morania odorata grow करता है morania odorata इसको milkweed wines कहते हैं ये देख लीजिए एक तरह की बेल है इस तरह से ये फैली हुई है तो citrus orchard में ये काफी ज़ादा पाई जाती है तो वहाँ पर जाकर के divine का छिड़काओ कर दिया जाता है जो clamidospore को use करते हैं फंजाई है, उन्ही का concentrate होता है और ये weed बिचारी मर जाती है है ना काम की चीज़ इसी के साथ साथ एक और है Collegio Collegio या Collegio So Collegio is another mycoherbicide from Conidia of Colletotrichum Glosporidus fungus So Colletotrichum Glosporidus fungus से use किया जाता है ये भी उसी तरह का काम करता है ये देख लीजे Conidia तो ये दोनों के दोनों बहुत तरह की wide variety of weed को किल करने के काम में आते है इन दोनों के नाम याद रखिएगा निवाइन और Collegio ये दोनों mycoherbicide है myco जाने की fungus mycology, fungus की study mycoherbicide है ना Conidia से ये पाया जाता है नाव एक और बड़ा important है prickly pear cactus prickly pear cactus याने की open shea नाम तो सुना होगा आपने open shea phyloclade open shea में phyloclade होता है तो ये जो open shea cactus है ये औस्ट्रेलिया और इंडिया में ये खूब पनपता है औस्ट्रेलिया के भी dry areas में और इंडिया में भी dry areas में देखा जाता है और इसको नागफनी कहते हैं इंडिया में इतना ज्यादा फैलता है ये इसको control करना बड़ा मुश्किल होता है और काटे होते है तो यहाँ पर इसका control ढूंड लिया गया एक insect है cactoblastis cactorum cactoblastis cactorum जिसको coccineal insect भी कहा जाता है ये इसके larva इसी के उपर feed करते हैं ये देख लीजिये किस तरह से निकल रहा है और larva ने खा लिया ये देख लीजी larva यहाँ पर दिखाई दे रहा है जैसे ही इसके philoclade को ऐसे open किया गया larva पूरा damage कर देते है pool को भी damage कर देते है flower को भी damage कर देते है और लार्वा फिर निकल करके बाहर आ जाते हैं, यह देख लिए लार्वा लगे हुए, तो Cactoblastis Cactorum इसका नाम जरूर याद रखेगा, प्रिकली, पियर, Cactus याने की ओपंशिया, ओपंशिया की बहुत सारी प्रजातिया हैं, जैसे की ओपंशिया डिलैनी, आप ओपंशिया SP याद रखेए, बहुत है, ओपंशिया SP, ऑस्ट्रेलिया में और इंडिया में, Cactoblastis Cactorum के द्वारा उसको कंट्रोल में किया जा सकता, देख लिए पुरी की पुरी, जो प्लांट बॉडी है, वो ड्राइ हो गई, सूख गई, ना, इंसेक्टिसाइड अफ प्लांट और जिनकी बारे में हम बात कर रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए, इंसेक्टिसाइड का मतलब हो गया, इंसेक्ट को किल करने वाली potency है, नैचरल इंसेक्टिसाइड माने कि नेचरल प्रॉड़क्ट से ऑक्टेन किया जाए, मान लीजिए हम बात करते हैं, नीम की पत्तियों से को chemical निकाला जाए अब उसको क्या बोलेंगे तो इसको natural insecticide की ही श्रेणी में रखा जाता है इस तरह की बहुत सारी चीजों को जिनको artificially ना-produce किया जाए nature से obtain किया जाए तो इनको natural insecticide के नाम से जाना जाता है ठेक है now these have little toxicity for animal जैसे की rotinon, rotinon कहां से निकाला जाता है root of deris sp and launchocarpus sp launchocarpus sp और deris sp दो plant है इनके roots से इनके जड़ों से rotonine को बनाया जाता है इसमें animals के लिए toxicity less है और यह बहुत से wide range of kilo को मारने में सक्षम है rotinon, natural insecticide from alkaloids like nicotine nicotine भी एक तरह का natural insecticide है, अगर इसका concentrate निकाल लिया जाए, nicotine को extract किया जाए tobacco से और उसको use किया जाए, तो यह natural insecticide है, याने कि हमने chemically produced नहीं किया, इसका नुकसान काम है same goes for pyrethrum and cinerine, crysanthemum नामक flower से, यह देख लिए crysanthemum है यह, flowering plant है यहां से obtain किया जाता है pyrethrum और cinerine, इसके लावा azadirachtin एक chemical पाया जाता है नीम की पतियों में नीम या margosa, इसकी पतियों में azadirachtin, azadirachta indica इसका वैग्यानिक नाम है, यहां पर azadirachtin obtain किया जाता है margosa या नीम की पतियों से, और यह भी बड़ा potent है, नीम के बारे में आपने सुना हुआ है, कि नीम की पतियों को अगर सुखा करके grains के बीच में रख दिया जाए, grain याने कि जहां पर अनाज का storage हो रहा है, उसमें किड़े नहीं लगते, नीम की पतियों को सुखा करके, अगर उसको धुआ यूँज करने के लिए किया जाए, smoking के लिए यूज किया जाए, कैसे करेंगे, नीम की पतियों को सुखा लिया गय उसमें आग लगा दी गई, जब उसमें flames में बस्ट करें, तो किसी चीज़ से ढग दीजिए, oxygen की कमी की वज़े से flames खब महो जाएंगी, लेकिन वो आग उसमें रहेगी थोड़ी थोड़ी, सुलकती रहेगी, हलके हलकी आग रहेगी और incomplete combustion होगा और smoke produce होगा, उस smoke से घर के मच्छर और मखी दिखाई भी नहीं देंगे, भाग जाते हैं, चले जाते हैं, तो इतना potent है, यह बड़ा common है, शेहरों में भी यूज़ करना चाहिए, इसको दिहाद छेतर में यूज़ किया ही जाता है, यह देख लीजिए, as a dirachita indica, most useful natural insecticide, अब इसमें एक resistance है, बहुत स करा दिया जाए लकडी में, तो दीमक वहाँ पर ग्रो नहीं करता है, क्योंकि नीम के तेल से उसको दिक्कत है, oil निकलता है, नीम में, यह देख लो, यह निमकोरी कहलाते हैं, यहां पर seed पाए जाते हैं इसके अंदर, और इसके seed को crush करके नीम का तेल निकाला जाता है, oil न insect, nematode, mites, etc. तो यह है हमारा नीम का प्रभाव, natural insecticide, अब biological control में, वही continuous है, lady bird beetle क्या करती है, वो aphids को खा जाती है, तो lady bird beetle को beneficial insect कहा जाता है, एक तरह का beetle है, देख लिए कैसे aphids को खारी बड़े मजे से, तो यह biological control में यूज किया जा सकता है, अब आप इसको biopesticide भी कह स insect को खतम कर रहा है, एफिट्स को खतम कर रहा है, कीडे मकोडों को खतम कर रहा है, तो यह एक तरह का biological control है, ठीक है, तो चीज वही है, अलग अलग नामों से जाना जाता है, lady bird beetle देख लिए किसे, कैसे मजे से पकड़ पकड़ के एक एक aphids को खा रही है, कहानी यही नहीं ख खतम होती, gambusia fish का नाम आपने सुना हुआ है, biological, जो binomial nomenclature series थी, उसमें मैंने आपको poecilia के बारे में बताया था, गप्पी fishes, जेनरली कहते हैं, gambusia और गप्पी fishes, यह क्या करती है, गप्पी fishes जो है, mosquito के larva को खा जाती है, तो यह भी एक तरह का biological control है, इसके साथ dragonfly भी पकड़ करके खा जाते हैं, मच्छरों के लिए यह बहुत काम के होते हैं, helicopter जैसा दिखने वाला यह dragonfly, mosquito larva और mosquito को खा जाता है, mosquito larva नहीं, mosquitoes को खा जाता है, larva तो पानी में रहता है, तो gambusia और गप्पी fishes, पानी के अंदर से उनको खा जाती है, है ना, dragonfly feed on mosquitoes, एक एक मचर को देख लिजी आप, ज्यान से देखिया, आपको मच्छर दिखाई दे रहा होगा, उसके पैर भी दिख रहे हैं, so it is feeding on those mosquitoes, very nicely खत्म करने में लगा हुआ है, now एक और चीज़ है, bacillus thuringiensis, जिसको हम BT cotton में आपने पढ़ा है, biotechnology में इसके बारे में पढ़ा हुआ है, bacillus thuringiensis is a biocontrol agent for that control, butterfly caterpillar, यानि कि मौत के caterpillar को मारने का काम bacillus thuringiensis करता है, एक तरह का bacteria, इसके पास cry protein होता है, यह bacteria bacillus thuringiensis, इसके पास cry protein को बनाने की gene होती है, in fact इस gene को भी extract करके, biotechnology के थूँ, हमने insert कर दिया, अपने crop के अंदर insert कर दिया, तो वो तो एक अलग process हो गया, that is a different process but अगर हम usually bacillus thuringiensis को यूज करें, यानि कि इस bacteria को grow करा है, इसके spore को छिड़काओ कर दिया जाए, so now if the larva gets to eat these cry protein, that cry protein solubilizes in the alkaline pH of the gut of the larva, ही कह है, Ritik, Rocky, Meera, Vishnu, Priyanka, समझ में आ रहा है, Sampa, welcome, तो alkaline gut में ये solubilize हो जाता और 15 minute के अंदर अंदर insect के gut में puncture हो जाते है, edema हो जाती, swelling हो जाती है, और break कर देता है, gut के अंदर lysis हो जाता, ये देख लीजिए, microbes किस तरह से इसके gut के अंदर जाकर के multiply करते हैं, और cry protein को produce किया, ये देख लीजिए, cry protein है, इसको और refine way में यूज करने के लिए, BT cotton बनाया गया, BT corn बनाया गया, इनके बारे में आपने अल्रेडी पढ़ा हुआ है, बायो टेकनोलोजी में, तो कुल मिला करके bacillus thuringiensis का cry protein है, वो चाहे आप extracted form में लीजिए, चाहे बायो टेकनोलोजी में यूज कर लीजिए, या bacillus thuringiensis को ही खू Trichoderma, Fungus Trichoderma, यह जितने नाम बता रहा हूँ, यह सारे के सारे नीट के लिए important है, हर एक नाम को आपको ध्यान में रखना है, समझ के चलना है, तो Fungus Trichoderma act as a biological control in the treatment of many plant diseases, plant में अगर कोई किसी तरह का disease हो रहा है, याने की different plant diseases, bacterial or fungal diseases, उनको खत्म करने में Trichoderma बड़े का It is a free living fungi and that are very common in the root ecosystem, याने की soil में देखा जाता है Trichoderma soil fungus है, और यह biological control in the plant diseases, इसके साथ सारे बैक्यूलो वाइरसे भी होते हैं, जो insect and other arthropod को attack करते हैं, बैक्यूलो वाइरसे और यह वाइरसे जो हैं, नूक्लियो पॉली हेडरो वाइरसे की प्रजाती को बिलॉंग करते है बैक्यूलो वाइरसे ज्यादा तर नूक्लियो पॉली हेडरो वाइरसे हैं यह and they have no negative impact on plant, mammals, bird or even non-target insect, यह सिर्फ और सिर्फ इंसेक्ट और arthropod को ही निशाना बनाते हैं, बैक्यूलो वाइरसे तो बाकी किसी भी biological entity को को कोई नुकसान नहीं करते हैं, चाहे human हो, चाहे plant हो किसी चीज़ को नुकसान नहीं पहुँचाते हैं, तो बैक्यूलो वाइरसे को भी यूज किया जाता है, समझ में आ गई बात, तो कुछ-कुछ आप समझ गए, अब हम बात करने वाले हैं, बायो फर्टिलाइजर के बारे में, एक चीज़ और समझ यह बच्छे, यहाँ प बहुत बड़ी है, इसके उपर आपको जब कभी रिसर्च करने का मौका मिले, तब आप ज़्यादा डीटेल में करिएगा, अभी तो उतनी ही जानकारी लीजिए, जो आपके नीट के लिए इंपॉर्टेंट है, अलाकि फिर भी मैं आपको काफी कुछ एक्स्ट्रा ही बता आप, फिर भी, हाना, तो जितनी बात बताई गई, उतनी बात तो आपको ध्यान में रखनी ही रखनी है, ना, वट र बायो फर्टिलाइजर, बायो फर्टिलाइजर्स आर, माइक्रो और्गानिजम्स, विच ब्रिंग, अबाउट नूट्रियंट अन्रिच्मेंट अफ सॉ क्या होते हैं, केमिकल सबस्टेंसे होते हैं, जिन से प्लांट्स को मिनरल वगेरा की आपूरती होती है, यही तो है फर्टिलाइजर, तो किसी माइक्रो और्गानिजम्स को यूज़ करके, अगर हम नाइक्रोजन और फॉस्फरस जैसी चीज़ों को क्रॉप्स के रूट में पहुंचाएं, क्रॉप्स के लिए अवेलेबल कर दें, तो वो बायो फर्टिलाइजर हो सकता है, इसमें सबसे प्रमुक आते हैं, नाइट्रोजन फिक्सिंग माइक्रोब्स, बहुत तरह के माइक्रो और्गानिजम हैं, जो सॉयल में नाइट्रोजन का फिक्सेशन करते है यह सबाते हैं, इसके साथ साथ कुछ माइकोराइजा तक के तरह के फंजाई हैं, जैसे ग्लॉमस फंजाई, तो माइकोराइजा, फॉरेस्ट के ट्रीज से इको सिस्टम में ज्यादा देखने को मिलता है, सॉयल के अंदर, वो क्या करता है, वो अलग-अलग नूट्रियंट बहुत इंपोर्टेंट, नाओ, दा माइक्रो ऑर्गानिजम विच एक्ट अस बायो फर्टिलाइजर आर कौन-कौन से हैं, बैक्टीरिया, साइनो बैक्टीरिया, ब्लू ग्रीन अलगे और माइकोराइजल फंजाई, तो कुछ बैक्टीरिया हैं, कुछ साइनो बैक्टीरि बैक्टीरिया की कुछ लिस्ट है, उसको जान लेते हैं, आजोटो बैक्टर, बैसिलस, पॉली मिक्सा, आजोस्पिरिलाम, बाइजरिंग किया, ये हैं, फ्री लिविंग नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया, तो दे आर स्वाइल ड्वेलिंग और उसी मिट्टी में जहां पर वो रहते हैं, वो नाइट्रोजन फिक्सेशन करने का काम करते हैं, तो फ्री लिविंग नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया है ये, नाइट्रोजन का फिक्सेशन कर देते हैं फिल्ड में, तेक है, नाव फ्री लिविंग नाइट्रोजन फिक्सिंग साइन अभी तो हमने देखा बैक्टिरिया अब हैं साइनो बैक्टिरिया जैसे की एनाबीना, नॉस्टॉक, अलोजीरा एंड टॉली पॉत्रिक्स यह वो साइनो बैक्टिरिया हैं जो फ्री लिविंग हैं सॉयल में पाए जाते हैं और यह नाइट्रोजन फिक्स कर देते हैं तो हम Biotic Nitrogen Fixing Bacteria के बारे में आपने बढ़ा हुआ है कि देख लीजिए किस तरह से root nodules बनाते हैं और जा करके fix कर देते हैं nitrogen को mutually beneficial association बनता है plant के साथ एक दूसरे को help करने का mechanism तो bacteria क्या करता है obtain food and shelter from the plant and return and they fix nitrogen for the plant सिदिजी बात है plant के लिए nitrogen fix करता है इसके बारे में भी हम mineral nutrition chapter में plant physiology में पूरा का पूरा mechanism detail में पढ़ेंगे कि rhizobium किस तरह से infection thread create करता है और किस तरह से root nodule बनाता है rhizobium सबसे common है pomps nodule on the roots of leguminous plant यह leguminous plant की roots हैं इन roots के असपास देख लीजिए यह rhizobium bacteria पहुँच गया यह rhizobium infection thread बनाता है अंदर जाकर के infect कर देता है वहाँ पर cell division होता है nodules बन जाते हैं उन nodules के अंदर यह क्या करते हैं nitrogen fixation का process करते हैं root nodules के अंदर leg hemoglobin नामक oxygen scavenger भी मौजूद होता है जो oxygen की अगर presence होती है तो उसको absorb कर लेता है क्योंकि oxygen रहेगा तो nif genes nitrogenase की activity नहीं हो पाएगी ठीक है now symbiotic nitrogen fixing cyanobacteria तो bacteria के साथ साथ cyanobacteria भी है अब psychus की root के साथ psychus की root में coralloid root देख लीजिए psychus anabina यह देख लीजिए यह coralloid root है likens में भी information होता है दो organisms का azola के साथ भी azola anabina भी बड़ा important combination माना जाता है तो यह blue green algae हैं जो fix करते हैं several plants के साथ roots के साथ association करके nitrogen fixation का काम करते हैं azola anabina rice field में लगा दिये जाते हैं क्योंकि rice field में water logging condition होती है दो से तीन महीने जब तक धान की पैदावार होगी तो rice के plant को rice को thirsty plant भी बोला जाता है तो उसमें water logging होती है azola anabina दोनों का association बड़े काम का होता है बचों यहाँ पर बहुत ज़्यादा कुछ अनोखी चीज नहीं है सिर्फ कुछ examples होते हैं उनके क्या काम है और उनको याद रखना होता है तो यह जो biology in human welfare topic है इसमें direct information वाली चीज़े हैं इस chapter में microbes in human welfare में ठीक है तो यह रहा azola anabina का association यह भी बड़ा important association माना जाता है azola is a fern azola pinata देख लिजी एक तरह का fern है उसके साथ blue green algae याने की anabina का association association उसके roots में और वहीं से fixation होता है nitrogen now talk let us talk about mycorrhiza mycorrhiza भी हम detail में पढ़ चुके हैं mycorrhiza के बारे में हमने endomycorrhiza और endomycorrhiza और endomycorrhiza इनके बारे में detail में biological classification chapter में पढ़ा था तो आपने अगर वो lecture नहीं देखा हो तो जरूर देख लीजिए vesicular and arbuscular mycorrhiza, endomycorrhiza, ectomycorrhiza इनके बारे में detail में पढ़ा यहां पर सिर्फ हमें कुछ examples देखने है mycorrhiza जो fungi बनाते हैं तो कैसा relationship है mutually beneficial या symbiotic association है fungus का with the roots of higher plant तो किस तरह से fungi यहां पर penetrate करता है ectomycorrhiza में क्या होता है fungus हाइफे plant के cells के बाहरी रहते हैं और plant cell वही पर उसको sugar substances भेज दिया करते हैं पहुचा दिया करते हैं endomycorrhiza अंदर तक जा करके जो phloem के through sugar वगएरा आता है उसको extract करता है और उसको utilize करता है तो यह हिसाब किताब है इन में right mycorrhiza और glomus fungi सबसे ज़्यादा mycorrhiza को cause करता तो the fungal symbiont in these association absorb phosphorus from the soil and pass it to the plant यहाँ पर phosphate या phosphorus सबसे ज़्यादा quantity में मिलता है glomus genus इस काम को बखुबी इन्जाम देता है mycorrhiza में glomus नामक fungi सबसे ज़्यादा active होता है यह देख लीजे glomus fungi के बारे में हमने पढ़ा हुआ है कि किस तरह से यह phlox भी बनाता है याने कि जो aerobic digestion होता है sewage water का treatment होता है वहाँ पर भी glomus fungi देखने को मिल जाता है glomus और bacteria के साथ एक तरह का phlox भी बनाता है bacterial phlox के बारे में भी बात करी हुई है इसी के साथ बचों यह chapter हमारा होता है समा क्योंकि इसमें बहुत जादा कुछ नहीं है छोटा chapter है फिर भी मैंने आपको बहुत detail में इस chapter को complete कराया अब आगे बारी होगी हम कुछ questions practice करेंगे आज भी करेंगे और कल भी DPP question series करेंगे daily practice paper के थुरू हम कुछ questions के उपर discussion करेंगे कल के session में भी और इसके बाद फिर अगले chapter की बारी है तो अगला chapter हमने करना है strategies for enhancement in food production नामक chapter जिसमें plant से related topic बचा हुआ है animal husbandry आप कर चुके हैं तो उसको करने के बाद we will move towards the ecology section जो की बड़ा ही महत्वपूर्ण section है ecology section को पूरा detail में करने की आवश्यक्ता है क्योंकि वहां से question कई सारे बनते हैं आप लोगों के लिए important ठीक है आज का मारा topic है biology in human welfare जितने बच्चे इस वक्त session में हैं जुड़े रही है अब मैं आपको एक code देने जा रहा हूँ उस code के थुरू आप quiz के साथ participate कर सकते हैं biology in human welfare तो quiz start करने जा रहे हैं चलिए पहले आपको process बता देता हूँ करना कैसे जो भी नए बच्चे हैं सबसे पहले बच्चों go to play store play store पर जा करके unacademy learning app को करें install unacademy learning app को install कर लीजिए install करने के बाद unacademy learning app को install करने के बाद option आएगा neat ug का neat ug पर select कीजिए plus select कर लीजिए code मैं अभी के अभी आपके साथ share करने वाला हूँ तो इसके बाद बच्चे नीचे देखेंगे आप तो test का option दिखाई देगा test button दिखाई देता यह दिख रहा test button तो इस test पर click करेंगे जैसे ही test पर आपने click किया join quiz का option आएगा join quiz का button आपको दिखाई देगा जैसे ही आपने join quiz पर click किया और फिर quiz को start कर दूँगा तो मैं code आपको दिये देता हूँ आप code को enter करें और तयार हो जाईए biology in human welfare इसमें human health and disease के भी questions आपको करने को मिलेंगे human health and disease के भी question मिलेंगे तो मैं बच्चों आपको 20 questions दे रहा हूँ और 20 I think 40 second का timer लगा देते हैं क्योंकि इसमें कुछ question बड़े-बड़े होते हैं तो उन question को read करने में time भी लगता है biology in human welfare code आते ही मैं आपके साथ share कर देता हूँ और फिर आगे बढ़ते हैं create quiz and biology in human welfare create quiz yes clicked on create quiz option अब आपकी quiz बन रही है code आते ही code आपके साथ मैं यहाँ पर note कर देता हूँ code है बच्चे आज का 341-843 341-843 is code के साथ फटा-फट आप लोग जुड़ना शुरू कर दीजिए 341-843 यह code है जैसे ही आप सब बच्चे जुड़ जाएंगे तो मैं quiz को start कर देता हूँ 341-843 341-843 is the code बहुत ही तेजी के साथ बच्चे जुड़ रहे हैं मैं इसको थोड़ा सा और बड़ा लिख देता हूँ कि आपको दिखाई दे प्रॉपर 341-843 इस code के साथ आप quiz का हिस्सा बने फटा फट जुड़े quiz के साथ है ना और करना शुरू कर दीजिए काफी बच्चे जुड़ चुके हैं 341-843 code को याद रखिए अब मैं आगे चलता हूँ आपको अपने सेशन से रिलेटेड याने की जो अपडेट्स हैं वो सारे के सारे दे देता हूँ उसके बाद एक बार code फिर जो बच्चे लेट में जुड़ने हैं उनके साथ भी शेयर करूँगा 341-843 यह रहा हमारी special classes का schedule तो शुरुवात होता है मेरी class से सुबह 10 बजे आप लोगों को unacademy learning app को install करके special classes में भी आना चाहिए free of cost classes होती है आपको idea भी लग जाता है किस तरह से आपने join करना है यह राध दीपक सर की classes का schedule Monday to Wednesday class 11th की बारी YouTube पर 7 p.m. is my time slot with each one of you Thursday to Saturday class 12th की बारी again 7 p.m. I would be there with you telegram channel को भी install करें सबसे पहले telegram app install करिए go to the browser and live daily.me और इसके साथ forward slash chat जुड़ जाते हैं telegram channel के साथ live daily.me forward slash neat एक और बहतरीन feature जिसके तुरू आप हमारे सारे previous lectures देख सकते हैं यहाँ पर पूरी की पूरी playlist मिल जाती है वहीं से आप access कर लेते हैं unacademy subscription country का best learning platform मिलती है live classes structured live classes you can interact with us live for leaderboard test series analysis और live doubt clearing session जैसे बहतरीन session मिलते हैं यह रहे हमारे year long batch courses बच्चों इन courses के साथ जुड़े अपनी तैयारी को और उंदा करें price hike alert आ चुका है तो join करिए use करिए code प्रदीप live करना क्या है unacademy learning app को install कर लीजिए play store पर जा करके install करने के बाद plus get subscription और फिर यह window यहाँ अपनी जरूरत के हिसाब से subscription चूज कर लीजिए 9, 10, 11 के बच्चों के लिए 24 month का subscription ही बहतर रहता है और use करिए code प्रदीप live आप मेरी guidance में आ जाएंगे मेरी पूरी की पूरी team के साथ जुड़ पाएंगे अपने पूरे course को complete कर सकते हैं use करिए code प्रदीप live iconic subscription बचों यह एक नया feature है यहाँ पर आपको कुछ extra features मिलते हैं apart from your regular subscription आप चाहें तो iconic subscription के साथ भी जुड़ सकते हैं इसका cost थोड़ा सा जादा है लेकिन feature काफी जादा है NEET UG workshops में शामिल हो सकते हैं expert guidance मिलेगा study planner आपके साथ मिलेगा test analysis हो सबसे बड़ी बात है you will get a personal coach आपको एक NEET का personal coach मिलेगा जो आपको guide करेगा आपने थियारी से related Unacademy Neet channel को subscribe भी करिए bell icon को hit कर दीजिए hash NeetLife daily के थूँ अपने social media platform पर share कर दीजिए Unacademy Neet, Unacademy J, Unacademy for 9, 10th and 11, 12th all our assist to channel together let's crack it for joining with Unacademy subscription use code PradeepLife you will get 10% discount और मेरी guidance में अब आज का code एक बार फिर से share कर देता हूँ 3, 4, 1, 8, 4, 3 काफी बच्चे अभी अभी जुड़े हैं तो उन बच्चों ने पीछे का code नहीं ध्यान दिया होगा तो मैं दुबारा code को दे देता हूँ 72 बच्चे जॉइन हो चुके हैं फटा-फट जुड़ जाईए बच्चों अब बहुत जादा वक्त नहीं है quickly जुड़ जाईए मैं quiz को start कर देता हूँ ठीक है 3, 4, 1, 8, 4, 3 अन academy quiz एक बड़ा ही बहतरीन feature है इसके थूँ आप जब questions को करते हैं तो बहुत फायदे होते हैं बच्चों आपको क्योंकि आपकी practice बनी रहती है lot of MCQs के थूँ 3, 4, 1, 8, 4, 3 अब मैं countdown शुरू कर रहा हूँ एक से 10 तक यानि कि 10 से एक तक का countdown करूँगा और उसके बाद start कर दूँगा 77 बच्चे जुड़ चुके हैं 89 बच्चे जुड़ गए हैं इसका मतलब बड़ी तेजी के साथ बच्चे अब जुड़ रहे हैं in fact मैं countdown start करी देता हूँ 80 जुड़ चुके हैं 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Let us start 82, 84 बच्चे जुड़ गए हैं जैसे ही मैं start button पर click करने जा रहा हूँ एक दो बच्चे जुड़ गए तो मैंने का एक round figure ही हो जाए आपके लिए ही फायदा है कुछ second रुक लेने में कोई दिक्कत नहीं है 85 students have joined ठीक है countdown भी पूरा हो चुका है 40 second का timer है तो पहले question के करने के साथ साथ काफी बच्चे जो इस वक्त on academy learning app को install कर रहे हैं वो भी जुड़ जाएंगे तब तक 87 बच्चे इसी के साथ जुड़ गए है तो ये बड़ी अच्छी बात है कि जितने जादा candidate उतना जादा फायदा तो ठीक है अब मैं स्टार्ट कर देता हूँ let me start now 88 students have already joined चालिए बच्चों so that is excellent and the quiz has started all of you enjoy answering the questions take care